लास्ट पार्ट में हमने दिखा था वहींग को वांग जी के वेडिंग के बारे में पता चलता है जिससे वो पूरी तरह टूट जाता है New Year Celebrations के लास्ट टे वाले दिन जब वो अपने इन वापस लोटता है वो बहुत बुरी तरह ड्रंग था तबी ओनर की डॉटर आकर कहती है यंग मास्टर आपसे मिलने के लिए कोई आया है वो यिंग से मिलने के लिए फैसंग वहां आया हुआ था फैसंग वो यिंग को देखते ही कहता है मैं आपसे बहुत ज़्यादा नाराज हूँ आप यहां मेरी सिटी में इतने समय से हैं पूरे विंटर आपने यहां बिताए पर आप मुझे विजिट करने के लिए बिलकुल नहीं आए क्या अपने ओल्ड फ्रेंड को इसी तरह ट्रीट किया जाता है विंग मुस्कुराते हुए कहता है पर सैक लीडर नहीं खुद मुझे मेरे क्वार्टर्स पर विजिट करने के लिए आये हैं इससे जादा खुशी तो मुझे कभी नहीं हो सकती थी हैसा अगा विंग को अपने पास बैठने के लिए कहता है और उससे कहता है वे ब्रदर पर आप सच में बहुत जादा कुरूल है आपने हिस एक्सिलेंसी को ऐसे ही छोड़ दिया स्पेशली तब जब वो वेडिंग की तैयारी में लगे हुए है I'm sure इस वक तुन्हें आपकी बहुत जरुवत होती वेडिंग एक वीक लाफ हसते हुए कहता है नी ब्रदर तुम तो मुझे जानते हो ना मेरी दहने का कोई ठिकाना नहीं है और लंजा मैनेज करने में बहुत अच्छा है मुझे पता है वो सब कुछ मैनेज कर लेगा हुएसांग कहता है Of course वो तो हैं ही तभी तो जिससे उनकी शादी होने वाली है वो एक पावरफुल कल्टिवेटर है दोनों एक दूसरे को परफेक्टली सूट होते होंगे वींग फिर से एक वीक स्माइल देते हुवे कहता है Of course तभी चेंगे सेक्ट का एक मेंबर आकर हुएसांग से कहता है सैक नीडर नी मास्ट वे शायद हम लोगों को अनक्लीन राल्म वापस जाना होगा हमें खबर मिली है कि सैक नीडर याओ आपसे मिलने के लिए आना चाहते है हैसांग वींग से भी अपने साथ चलने के लिए कहता है पर वींग मना कर देता है हैसांग वहाँ से चला जाता है कुछ दिनों के बाद वींग चिंगे भी छोड़कर चला जाता है जाने से पहले वो हैसांग को विजिट करने के लिए नहीं जाता क्योंकि वो वांग जी के बारे में किसी से भी बाते नहीं करना चाहता था वो फिर से टाउन टू टाउन अपना ट्रावल शुरू कर देता है और नाइट हंटिंग शुरू करता है क्योंकि वो खुद को एक मौका देना चाहता था हील होने का वो एक टाउन में रात बिताने के लिए रुकता ही है तभी वो कल्टिवेटर्स के एक ग्रुप को देखता है जो आपस में बाते कर रहे थे एक आदमी कह रहा था वो खुद को समझता क्या है उसे चीफ कल्टिवेटर बनाया गया था क्योंकि सबको लगा था कि वो मोह माया से कभी भी डिस्ट्रेक्ट नहीं होगा और अब वो खुद शादी कर रहा है सारे सैक लीडर्स को उसमें जाना पड़ेगा क्योंकि वो एक चीफ कल्टिवेटर है और अभी तक उसने डेट तक नहीं बताई है वो सच में बहुत घमंडी चीफ कल्टिवेटर है तभी एक दूसरा अदमी कहता है हाँ और उसकी डिमांड्स भी बढ़ती जा रही है वो अब चाते हैं कि हम बैक वार्टर विलेजिस पर जाकर प्रोटेक्शन दे और उन्हें कुछ घोस्ट और फिर्स कॉर्प्स से बचा कर रखे और वो आराम से कलावड असेस में मैरिश के बाद अपनी लग्जरी लाइफ जीना चाते है बस बहुत हो चुका था वह इंग ने बहुत सुन लिया था वो अपनी सीट से खड़ा होता है और उन सब से खहता है सौरी यंग मास्टर्स पर शायद मुझे लगता है कि आप हिस एक्षिलेंसी की बाते कर जही है तो ज़रा मुझी खुद को एक छोटी सी एडवाइस देने दो हंग उन जुन का नाम इतना छोटा नहीं कि तुम्हारे जैसे डर्टी कल्टिवेटर्स अपनी मुह से उनका नाम ले अगर आगे से कभी में मैंने तुम मेंसे किसी को भी मेरे प्रेजेंस में उन्हें डिस्ट्रेस्पेक करते हुए सुना तो मैं वहीं की वहीं तुम सब की जीब काट दूँगा और तुम जानते ही होंगे कि मैं ऐसा कर सकता हूँ कि सुनने के बाद उन सब के फेस होरिफाइड देखने लगते हैं उन में से कोई भी एक शब्द नहीं कहता वीइंग अपनी फ्लूट हाथ में लिए वहाँ से चला जाता है स्प्रिंग का सीजन आते आते फाइनली वीइंग डिसीजन लेता है गूसू की डिरेक्शन में जाने की इन दुनों उसने खुद को समझा लिया था कि अगर वो लंजा का और कुछ नहीं बन सकता तो कम से कम उसका दोस्तों हमेशा बन कर रह ही सकता है ना फाइनली वीइंग गूसू पहुँच जाता है वो उसी फैमिलियर पाथ से होकर गुजरता है जहां उसने और लंजा ने एक साल पहले गुडबाई कहा था वो उसी पहाड़ी पर जाकर खड़ा होता है जहां से उसने लंजा के लिए आखरी बार फ्लूट प्ले की थी वो अपनी फ्लूट निकालता है और फिर से उसे प्ले करने लगता है फ्लूट की वो melodious voice पूरी हवा में घुल गई थी वीइंग अपनी आखे बंद कर लेता है वो वांग जी को इमाजिन करने लगता है तब ही उसे पीछे से आवास सुनाई देती है वीइंग एक सेकंड के लिए उसे लगता है कि शायद ही उसका वहम है और वो फिर से अपनी फ्लूट प्ले करना शुरू कर देता है पर इस बार उसे केवल आवास नहीं सुनाई देती बलकि सैंडल वुट की सैंट का भी हैसास होता है वीइंग पीछे मुरकर देखता है तो उसके फेस पर अपने आप ही स्माइल आ जाती है क्योंकि वहाँ वाइड रोब में लंजा उसके पीछे खड़ा हुआ था अचानक उसके आँखों से आँसु आने लगते हैं और वो एक वीक फॉइस में कहता है लंजा दोनों ने एक दूसरे से एक शब्द नहीं कहा था और पहाड़ी से नीचे की तरफ साथ साथ जाने लगे थे वीइंग बीच बीच में बार बार वांग जी की तरफ देख रहा था क्योंकि उसे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था कि लंजा यहीं उसके साथ है वुई इंग को समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या कहना चाहिए उन दोनों के बीच जो silence था उसे कैसे तोड़ना चाहिए वो दोनों इतना नजदीक चल रहे थे कि वांग जी की sleeves वुई इंग को touch हो रही थी वुई इंग को इस वक्त बहुत ज़ादा खुशी भी हो रही थी साथ में थोड़ा बुरा भी फील हो रहा था क्योंकि लंजब किसी और का था और इस तरही किसे उन दोनों का आपस में touch होना ठीक नहीं था वुई इंग लिटल अपल के पास जाने के बहाने वांग जी से थोड़ी distance maintain कर लेता है वो लोग पहाड़ी के नीचे almost पहुँच ही गए थे तभी अचानक लिटल अपल वुई इंग की तरफ मुरता है जिससे वुई इंग गिरने ही वाला होता है पर वांग जी उसे समाल लेता है वो उसे वेस्ट से अपनी तरफ खीश लेता है तोनों एक दूसरे के बहुत नज़ीक आ गए थे पर वुई इंग तुरंट वांग जी से अलग हो जाता है एक बार फिर वुई इंग एकदम शान्त हो जाता है कुछ टाइम बाद वांग जी उसे कहता है तुमने लेटर्स भेजना बंद क्यों कर दिया वीइंग एक बार फिर weekly हसते हुए कहता है तुम्हें बता है क्यों लंजा वांग जी अब उसकी तरफ मुड़ता है और उससे पूछता है नहीं मैं नहीं जानता वीइंग कहता है क्योंकि मुझे लगा था कि तुम्हारे पास मेरे simple life related letters को read करने से ज़्यादा और भी important चीज़ें होंगी अब करने के लिए लंजा तुम यहां कर भी कह रहे हो क्या तुम्हें wedding plan नहीं करनी है यह सुनते ही वांग जी completely statue बन जाता है उसके बाद वो वीइंग से कहता है हां मुझे करनी है अगर वीइंग मेरे साथ हो तो यह सुनते ही वीइंग की heart beat बिलकुल रुक जाती है उसकी आसपास की पूरी दुनिया जैसे बदल सी गई थी वो वांग जी से पूछता है क्या मतलब वांग जी कहता है वीइंग मैं तुम से शादी करना चाहता हूँ अगर तुम भी हां करो तो वीइंग कैसे भी खुद को manage करता है और वांग जी से कहता है लेकिन तुम तो किसी और से शादी करने वाले थी ना लंजा वांग जी अब उसे बिलकुल सीरियस फेस के साथ देखता है और एक कदम उसकी तरफ बढ़ते हुए कहता है मैं किसी और से क्यों शादी करूँगा जब मेरा दिल सिर्फ और सिर्फ वीइंग का है वीइंग ये सुनकर बहुत ओवर्वांट फील कर रहा था उसकी पूरी बोड़ी जैसे खुशी से भर गई थी और वो आसमान में उड़ना चाहता था वो अपना हाथ वांग जी के फेस पर ले जाते हुए कहता है लंजा क्या तुम सच में ये सब बाते कह रहे हूँ तुम शौर हो वांग जी उससे कहता है मैं कभी भी जूट नहीं बोलता वींग इस वक्त वांग जी को किस करना चाहता था वो फील करना चाहता था कि क्या लंजा का माउथ उतना ही सॉफ्ट फील होता है जितना उसने इमेजिन किया था वींग उससे कहता है हाँ लंचा जूट बोलना मना है तो अब मुझे भी तुम्हें कुछ बाते बतानी है जो मैंने तब रियलाइस की जब मैं तुमसे दूर था लंचा जब मुझे पता चला कि तुम इस समर की एंड तक शादी करने वाले हो उसके तुरंट बाद मुझे रियलाइस हुआ कि मैं तुम से कितना ज़ादा प्यार करता हूँ मैं तुम्हारे पास भाग कर आना चाता था और कभी भी तुम्हें ये शादी नहीं करने देना चाता था पर मैं क्या करता तुमने मुझे कभी कोई हिंटी नहीं दी लंजा, मुझे कैसे पता चलता कि तुम भी मुझे से प्यार करते हो अचानक से मुझे बस कुछ स्ट्रेंजर से पता चला कि कूसू लैंसेक्ट काफी सारे रैट सिल्क खरीद रहे हैं, क्योंकि लैंसेक्ट में एक ग्रैंड वैडिंग सेरिमनी होने वाली है, हम दोनों को एक ग्रैंड वैडिंग की क्या जरूवत है लंजा हम बस अपनी फामिली के सामने स्काई के सामने बहुज ले सकते हैं और हमीशा के लिए मैरेड हो सकते हैं वांग जी कहता है नहीं वैइंग, क्योंकि मैं तुमसे सीक्रेटली शादी नहीं करना चाहता और शरम की वज़े से सबसे तुम्हें छुपाकर नहीं रखना चाहता जैसा मेरे फादर नहीं किया था मैं पूरी दुनिया के सामने तुमसे शादी करूँगा और कह सकूँगा कि तुम अब सिर्फ मेरे हो विइंग अचानक से ट्रैंबल करने लगता है और वांग जी से कहता है हाँ नंजा तुम्हारे साथ मैं पूरी जिंदी की बिताना चाहता हूँ तुनों मुस्कुरानी लगते हैं उसके बाद वो दुनों पासी के एक गैस्ट हाउस में रहने के लिए आ जाते है विइंग वांग जी से पूछता है वैसे तुम्हें वो रेट सिल्क खरीदने की इतनी जल्दबाजी क्या थी लंजा और मैंने सुना कि तुम फॉर्चुन टेलर के पास भी गए थे तुम्हें पता भी नहीं था कि मैं हा कहनी वाला हूँ या नहीं फिर तुमनE यह सब क्यो किया वांग जी उससे कहता है क्योंकि मैं हर तरीके से प्रिपैर्ड रहना चाहता था इन केस अगर तुम अग्री कर देते मैं नहीं चाहता था कि हम शादी में बिल्कुल भी डिले करें वो ये घस्ते हुए कहता है लंजा तुम सच में impossible हो अगर मैं ना कहा देता तो तुम इतने सारे red silk का क्या करते वांग जी कहता है वो red silk waste नहीं जाता अगर तुमने अपने letter में IUN और journaling को लेकर जो भी बाते कहीं थी वो सच है तो वो ये घस्ते हुए कहता है पर वो दोनों अभी बहुत young है लंजा और क्या IUN भी journaling को वैसे ही पसंद करता है जैसे journaling करने लगा है वो दोनों अभी love और marriage के बारे में जानते ही कितना है क्या तुम्हें याद है लंजा हम दोनों कैसे थे जब हम उनकी एचके थे हम कितना लड़ते थे उस वक्त हमारे बीच में प्यार कब था वांग जी कहता है नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है वैंग completely shocked हो जाता है और confused होते हुए पूछता है लंजा तुम्हारे कहने का मतलब है कि तुम तब से मुझसे प्यार करते हो वांग जी कहता है हाँ वैंग वैंग कहता है और वो 16 साल लंजा जब मैं मर जुका था वांग जी कहता है उन 16 सालों में भी एक दिन भी ऐसा नहीं गया वैंग जब मैंने तुम्हें याद न किया हो वैंग मन में सोशे लगता है मैं कितना बड़ा फूल था मैंने लंजा के बिना कितना टाइम वेस्ट कर दिया वीइंग वांग जी के चेस्ट पर हाथ रखती हुए कहता है लंजा आज मैं तुमसे एक प्रॉमिस करना चाहता हूँ मुझे बता है मुझे में बहुत कमिया है पर मैं तुम्हारे काबिल बनने की लैंस एक्ट के काबिल बनने की अपनी पूरी कोशिश करूँगा वांग जी उससे कहता है तुम अल्रीड ही काबिल हो वीइंग गेस्ट हाउस पहुँचने के बाद वांग जी ओनर से कहता है आज राध हम यहीं रुकेंगे उनर वांग जी और वांग जी और वीइंग को साथ देखकर कहता है और आपको कितने रूम्स की जरवत होगी हम गुण जुन वांग जी कहता है सिर्फ एक रूम आप हमारे रूम में डिनर और एमपरस इसमायल का जार भी पिछवा दिजेगा वांग जी और वाइंग दोनों अपने रूम में आ जाते हैं और टाइम पर उनका डिनर भी रूम में आ जाता है वो दोनों बिल्कुल साइलेंस में अपना खाना खाने लगते हैं वाइंग को काफी सारी बात तो वांग जी से करनी थी पर खाना खाते वक्त वो बात नहीं कर सकता था खाना खा लेने के बाद वांग जी अपने आउटर रोप्स निकालता है और अपने हैट पीस को निकालने लगता है तब ही विइंग उसका हाथ पकड़ लेता है और उससे कहता है मैं मदद कर देता हूं वींग अपने ट्रावल बैक से वही जेट कॉम निकाल कर लाता है जो हो वांग जी के लिए लेकर आया था वांग जी जेट कॉम की तरफ देखने लगता है तो वींग कहता है नंजा तुम्हें ये बात बहुत सिली लगेगी पर ये जेट कॉम मैंने बिलकुर उसके पहले खरीदा था जब मुझे तुम्हारी वेडिंग के बारे में पता चला था मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अम मैं इस कॉम का क्या करूंगा मैं नहीं इसे तुम्हें वेडिंग गिफ्ट में दे सकता था और नहीं मैं इसे फैक पाया ये कितना लखी है ना वांग जी के आँखे एकदम सॉफ्ट हो जाती है और वो वींग सी कहता है वींग बीरे पा वांग जी के हैट पीस को भी निकाल कर बैट पर रख देता है तबी वांग जी उसे कहता है वींग तुम कुछ भूल रहे हो ऐसा कहकर वांग जी वींग के हाथ धीरे धीरे अपने फोर हैड रिबन पर लेकर आता है वींग का हाथ उस फोर हैड रिबन के चारों और शिवर कर रहा था दंजा सिर्फ और सिर्फ उस से प्यार करता है ये बात वियंग को खुशी से पागल कर रही थी वियंग धीरे धीरे उसका फोर हाड रिबन निकालता है और वांग जी के हाथ में रख देता है वांग जी उस रिबन को उठा कर वियंग के हाथ पर एक सॉफ्ट किस क लग चुकी हो ओकी गाइस आज का पार्ट में यही घतम करती हूं I hope आज का यह स्वीट और रोमांटिक सा पार्ट भी आप लोंको अच्छा लगा होगा विदो अच्छी लगे हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा Thank you for watching, bye bye!